इस वीडियो में हम देखेंगे कि डबे में अंडाकरी केसे बनाते हैं तो आईए देखते हैं कि डबे में अंडाकरी केसे बनती है तो यहाँ पर मैंने कड़ाई ली है कड़ाई के अंदर दो टेबल स्पून कुकिंग ओयल को एड़ कर दिया है half teaspoon zira को add कर देंगे और 7 साथ एक थेज पता को भी add कर देंगे zaida को थोड़ा सा भूनने देंगे दुस्तों जीरा भूनने के बाद एक पायाज बारी कटा हुआ और 7 साथ दो हरी मिर्ची बारी कटीवई को add कर लेंगे इनको अच्छी त्रिकी से भूनना है है अधर लेशन के पेश्ट को हमें दो से तीन मिनिट तक पकाएंगे अच्छी तरीके से अध्र कलशुन के पेश्ट को पकने के बाद अधा टमाटर बारिक कटावा को एट कर लेंगें तामाटर को बुनेंगें अध्र के पेश्ट के साथ ताकि टमाटर थोड़ा सा गल जाए इसके बाद हमें सुक्य मसला को एट करना है तो सुक्य मसला में हमने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर को एट कर लिया है हाप टीस्पून से भी कम हल्दी पाउडर को एट कर दिया है लाल मिर्च और हल्दी पाउडर को भून लें तेल के अंदर सुख्य मसाला को भूनना बहुत ही जरीरी होता है दोस्तों तब ही सुख्य मसाला को जो टेस्ट है वो अच्छा आता है दोस्तों तो एक बड़ी चमच नॉन्वेज गिरेवी को एट कर देंगे दोस्तो non-wage gravy कैसे बनती है अगर आप इसकी वीडियो देखना चाते हैं तो उपर आई बटन में क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं नोन-wage gravy से दोस्तो अंडाकरी में काफी अच्छा टेस्ट आता है दोस्तो और डबे में अक्सर ऐसे ही अंडाकरी को बनाई जाती है दोस्तो एक टीजपून धनिया पौडर को एट कर लेंगे इसके बाद एक टीजपून कस्मिरी लाल मिर्स पौडर को एट कर देंगे कस्मि देवी को अच्छी तरह की से पकाना है मसाले के साथ को यहां पर दो उबले हुए अंडे को छीर लिया है है और एक के दो बाग कर लिया है इनको अब gravy के अंदर मिला लेना है थोड़ा सब बुनने देंगे gravy के अंदर अंडे को ताकि जो gravy का जो प्लेवर है वो अंडे के चला जाए इसके बाद एक से दो कब पानी को एट कर लेंगे फिर हमें स्वाद अनुसा नमक को एट कर लेना है हाप टी स्पुन चे भी कम गरम मसला पाउडर को एट कर लेंगे पकाएंगे लोफ लेम पे और अंडा करी मसला बनकर त्यार हो गया है तो अब उपर से हरा दिन्या पत्ति को एट कर देंगे अंडा करी सर्व के लिए त्यार है तो आप रोटी पराटा नान राइस किसी के भी साथ खा सकते हैं दोस्तों